इन दोनों ही मेतड में sponsorship पहले मिलती है Welcome back to the main wills और आज की यूडियो में हम बात करने वाले है Diploma in Nautical Science DNS Sponsorship August 2022 के बारे में कि सर अब हमको admission भी चाहिए हमको sponsorship भी चाहिए हमको 12th का exam भी clear करना है तो सर कुछ ऐसी strategy बताओ ताकि हमको सब कुछ चीजे पता चल जाए और at last हमको एक अच्छी college मिल जाए with sponsorship तो बिलकुल आपकी help करेंगे लेकिन उससे पहले मैं आपको बताना चाहरा हूँ आज की वीडियो में हम IME CET के बारे में कुछ भी discuss नहीं करेंगे क्योंकि हमने already videos के उपर videos बना रखी जिसको देखना हूँ आई section में जाके उस video को देख सकते आज की video में हम बात करने वाले कि sponsorship आपको कैसे लेनी है उसका procedure क्या है ठीक है sponsorship form आया है companies आ रही है लेकिन सर on paper बताओ कि हम कैसे अप्रोच करें किसी company को तो आज की video में वही हम practical बाते करने वाले और उसमें आपको पता चल जाएगा वीडियो के last तक कैसे आप किसी company में sponsorship ले सकते हो तो सबसे important बात यह है कि यह video उन लोगों के लिए जो already 12th class में है या फिर जो already 12th pass out हो चुके और wait कर रहे है कि IME, CET exam कब आएगा और उसी के आज पास sponsorship companies भी अपना form निकाल देती है तो लगबग आपका time बिलकुल सही है और आप बिलकुल सही platform पर आएओ मैं आपको guide करूँगा कि आपको sponsorship companies को कैसे approach करना है या फिर कैसे किसी college को approach करना है ताकि आपको sponsorship मिल जाए No.1 rule मैं हर वीडियो में बोल रहा हूँ इस वीडियो में भी बोलूँगा बिना sponsorship के किसी भी college में admission नहीं लेना है बहुत सारी college दावा करेगी कि एक बार आप admission ले लो फिर sponsorship companies आएगी No, don't take the admission आप ले लोगे, आप पैसा भर लोगे उसके बाद में अगर आपको sponsorship नहीं मिली तो सोच लेना कि वो एक साल बाद भी आपको कभी नहीं मिलेगी फिर बहुत difficult scenario outside market में बहुत difficult हो जाएगा आपके लिए job find करना sponsorship is must before you take admission in any maritime college sponsorship जो होती है वो आपको दो तरीके से मिल सकती है पहला exam में कोई भी independent shipping company जो है वो अपना खुद का ही form डेकलेर करेगी उसकी official website पर मालनो किसी company का नाम है A तो वो उस A की website पर अगर आप जाओगे तो वहीं पर आपको total information मिल जाएगी क्या आपको sponsorship form कैसे भढ़ना है क्या procedure है कैसा exam होगा कैसा interview होगा यह सब कुछ आपको वहाँ पर पता चल जाएगा दूसरा जो procedure है college के थूप जैसे कि किसी college का नाम है X तो आपको इस college को अप्रोच करना पड़ेगा कि sir मैं को diplomat, nautical science के लिए admission भी चाहिए और मुझे sponsorship भी चाहिए तो college आपको बोलेगा कोई बात नहीं, हम आपको admission भी देंगे, sponsorship भी देंगे तो वो आपसे कुछ formalities करवाएंगा और बोलेंगे जब भी हमारे college में कोई भी shipping company visit होगी, तो हम आपको call करके बताएंगे, तब आप इस shipping company का exam देना, और अगर आप एक्जाम पास होगे, आप interview पास होगे, तो हम आपको अपनी college में भी admission दे देंगे, ये मैंने बताए number two method, number one method में मैंने बताए कोई भी company A है, मालो आपने उस A company का, आपने written exam क्लियर कर लिया, उसका interview आपने क्लियर कर लिया, आपको sponsorship मिलगी, तो अब आप बोलोगे, sir ठीक है, sponsorship तो मिलगी, लेकिन college भी तो करना है ना, एक साल का, वो कहां से करेगा, तो वो कहां से करना है, वो shipping company आपको बताएगी, कि भाई साथ ये आपके पास 10 college के नाम है, कोई भी college choose कर लो, और यहाँ पर जाके 12 महीने, मतलब 12 months का अपना diploma in nautical science course कर लो, जैसी आप इस college आपके course कर लोगे, course पूरा हो जाएगा, हम आपको ship पे बेज देगे, तो I hope ये दोनो method आपको समझ में आ चुके होंगे, कैसे ये दोनो method काम करते हैं, लेकिन एक बास ज़रूर याद करना, इन दोनों ही method में, इन दोनों ही method में sponsorship पहले मिलती है, आप किसी की बातों पर सुनके, college में admission पहले मत ले लेना, तो फिर वो आपके साथ एक fraud हो सकता है, ये बिलकुल आप ध्यान में रहें, बोला सर, ये बात है तो ठीक आपने बता दिया, दो methods होते हैं, कैसे, क्या है, कौन से method में क्या होगा, किस method में क्या होगा, अब आपको ये बताओ कि हमको पता कैसे चलेगा, घर पे बैठे कि किसी sponsorship company का form आया, तो तो देखो, मैं आप एक किसी भी company का नाम नहीं लेने वाला हूँ, किसी भी college का नाम नहीं लेने वाला हूँ, वो आपका दिमाग है कि आप उस college के बारे में कैसा research करते हो, कैसा आपको feedback मिलता है, आप उसके comments देखो, आप उसके pass out student से पूछो, इंटरनेट पर जाओ, तो वहाँ पर आपको सब information आज की तारिक में मिल सकती है, तो मैं अगर बात करूँगा, let's take a example of a company B, कि आपको सिर्फ company B में ही sponsorship चाहिए, तो first उसको categorize करतो, company B जो है वो किसमें fall होती है, अपनी वाली जो first category है, कि वो individual exam लेती है, फिर आपको college बोलेगी, यह 10 list है, आप कोई भी एक college लेलो, या फिर वो company B, सिर्फ एक particular institute में ही आती है, कि भाई साब आपको इस institute में admission लोगे, या फिर इस institute को आप contact करोगे, तब ही जाकर आपको sponsorship मिलेगी, तो आपको information, यह total जो information है, आपको उस company जो भी भी है, उसकी website पर आपको मिल जाएगी, आपको कहीं और जाने की जरूरत नहीं है, और अगर आपको जानना है कौन-कौन से shipping companies है क्या है, तो जितनी भी shipping companies आपको पता है, अच्छी-च्छी बहुत ही अच्छी जी, जो shipping companies है, उसके बारे में पता है, उसकी official website विजिट करो fake, कोई किसी ने कुछ बोला कि हाँ भाई, आया है, form आया है उसकी किसी की बातों बिली मत करो, official website को विजिट करो, वहाँ बिल्कुल proper instruction के साथ आपको बताएंगे कि form कैसे fill up करना है form की last date कब है और total वहाँ पे instructions आपको मिल जाएंगे और वहाँ से आप अपना diploma and notical sense का form भर सकते हो जैसे आपका form fill up होगा, आपका written exam होगा, आपका oral exam होगा उसके बाद में आपका medical examination होगा, फिर आपको confirmation मिलेगा कि हाँ बाई साब वो enough है preparation के लिए, लेकिन जिसको premium content चीए वो इस course को देख सकता है बहुत ही brilliant और बहुत ही scratch zero से हमने बताया है कि कैसे आप IMECT प्लस DNA sponsorship की तयारी कर सकते हो with interview और अगर आप ये course देखते हो premium content तो इसके साथ में आपको sponsorship interview question and answer की बिलकुल absolutely free मिलेगी जिसमें हमने बहुत ही variety के question दियेगे personal interview question, situational based question technical questions तो इससे आपका interview की preparation पूरी हो जाएगी आपको कहीं जानेगा, कोई काम नहीं लेकिन आपको सिर्फ अगर ये book चाहिए interview की तो आप एक separate book भी खरीद सकते हो इन सब की link है मैंने description में डाल रखिए तो इन सब ये जो content मैंने बताए जरूरी नहीं है खरीदना इसके बिना भी लोग pass हो सकते हैं ऐसी कोई जरूरी नहीं है कि ये खरीदो के तभी pass होगा No, it's not like this आप अगर एक average student है आपको 12th का पता है चीज़े, आपको आसपास की चीज़े पता है Google form भरो, उस agent को call करो कुछ नहीं करना है Just use your basic common sense उस shipping company की website पर जाओ थोड़ा सा अपना समय दो वहीं पर आपको सब instruction मिल जाएंगे कि उसका form कब आएगा, कैसे form fill up करना है क्या procedure है, किसी से कुछ भी पूछने का काम नहीं है मुझे पता है, आपको लोग 12th में हो, आप समझते हो कि हम थोड़े चोटे है, तो हमको चीज़े पता नहीं बर 12th का student बहुत कुछ कर सकता है ठीक है, तो उसमें आपको कहीं भटकने की ज़रूरत नहीं है आप चाहो तो ऐसे colleges को भी कर सकते हैं, जब भी आपको एक वेबसाइट को विजिट करोगे, शिपिंग कमपनी की वहाँ पर आपको प्रॉपर प्रसीजर मिल जाएगा कि क्या ये शिपिंग कमपनी डिपलोमा एक नौटिकल सैंस कोर्स करवाती है यह नहीं करवाती है, तो इसका form कब आएगा, क्या procedure है, क्या requirements है सब कुछ आपको पता चल जाएगा, कहीं पर भी कुछ भी घूमने का काम नहीं है इस field का सबसे एक secret में आपको बता रहो agents की बातों में आगे, किसी third person की बातों में आगे, कोई गलत website कर ली तो आप इसी ब्रह्म में रहोगे, यार मैंने तो इतनी बड़ी shipping company में apply किया था यह हम कहां जा रहे हैं, और at the end of one year जब course हो जाएगा, तभी पता चलेगा कि यह सब चीज़े fake थी, ऐसे बहुत सा है लोग के साथ होता है इसलिए मैं किसी company का नाम नहीं ले रहा हूँ कि आप इसी company में जाओ, उसी company में जाओ, वो आपकी इच्छा है आपकी demand है, आपकी research के उपर depend करता है कौन सी shipping company अच्छी है, कौन shipping company अच्छी नहीं है सब कुछ information आज की date में आपको internet पर मिल सकती है, कहीं पर भी कुछ भी भटकने का काम नहीं है मैंने जो चीज़ें बता ही, वो याद रखो, वही चीज़ें follow करो और एक अच्छी shipping company में sponsorship ले लो आज की वीडियो में इतना ही, और अगर फिर भी आपको कुछ doubt है, आप comment section में जाके अपना doubt पूछ सकते हो या फिर मुझे आप kora पा भी message कर सकते हो, मैंने अपनी link जो है वो description में डाल दिया, thank you for watching the marine will